हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। आज का अपना टॉपिक है BSc part third mathematics C language practical. इसके अंतर्गत आपके प्रैक्टिकल के अंदर दो ग्रुप है, group A and group B. Group A में आपके सिक्स एक्सपेरिमेंट है, ग्रुप बी में आपके एट एक्सपेरिमेंट है। तो total A plus B group को मिला के फोर्टीन एक्सपेरिमेंट हो जाते हैं। इसका अपन प्रैक्टिकल से रिलेटेड जो भी सिलेबस था, इससे प्रीवियस अपन एक क्लास थी उसमें पूरा डिस्कस कर लिया। तो अब अपन आज का जो टॉपिक लेने जा रहे हैं ग्रुप ए का एक्सपेरिमेंट नंबर वन, अपन यहाँ आज उसके बारे में पढ़ेंगे। तो एक्सपेरिमेंट नंबर वन में अपन क्या करेंगे, तो अपने पास क्या है कि एल्जेब्रिक एंड ट्रांसेंडेंटल ये इक्वेशंस होगी, तो इनका अपन सॉल्यूशन कैसे करें। अपन को कोई भी इक्वेशंस दे देंगे, इक्वेशंस को लेके फिर अपन है ना कंप्यूटर पे उसको कैसे रन करवाएंगे, रीडिंग कैसे देंगे, आउटपुट कैसे आएगा, प्रोग्राम्स का कोड कैसे बनेगा, उसको देखेंगे। तो आपका जो ये एल्जेब्रिक और ये ट्रांसेंडेंट ट्रांसेंडेंटल इक्वेशंस है, तो ये के, किस कितने मेथड्स है जिनके थ्रू अपन इनको सोल्व कर सकते हैं। तो अपन जो मेथड्स यूज करेंगे, तो अपना पहला मेथड्स है बाइसेक्शंस मेथड, दूसरा मेथड होगा आपका रेगुलर फाल्सी मेथड, तीसरा मेथड होगा न्यूटन्स रॉफसन्स मेथड। तो अपना अपन आज का जो ये सॉल्यूशन करने का जो मेथड यूज करेंगे बाइसेक्शन मेथड यूज करेंगे। तो अपना ग्रुप ए का जो एक्सपेरिमेंट का नंबर वन टाइटल है कि write a C program for finding the root of the equations. तो आपको ये इक्वेशंस दे रखी है ये वाली। अब ये है ना क्वेश्चंस में चेंज हो जाए तो प्रोग्राम का स्ट्रक्चर सेम रहेगा, इक्वेशंस चेंज कर देंगे अपन प्रोग्राम के अंदर। तो आपकी जो इक्वेशंस गिवन है x three minus two x minus five equal zero. अब हो सकता है कि ये कई दूसरे बच्चों के मान लो एक्सपेरिमेंट में इक्वेशंस चेंज कर दे, हो सकता है एक्स फोर कर दे, हो सकता है x two three two x x cube कर दे, two x cube minus two x two x की जगह फोर एक्स कर दे, है ना, ये माइनस फाइव की जगह सिक्स कर दे, तो ये इक्वेशंस चेंज हो सकती है। तो बाय यूजिंग बाइसेक्शंस मेथड, तो अपन को इसी मेथड का है ना लॉजिक अप्लाई करना है। ये आप एन ए के अंदर न्यूमेरिकल एनालिसिस के अंदर ये पढ़ चुके मेथड्स। फिर इन द इंटरवल अपन ये रूट्स लेके चलेंगे कि इस इंटरवल में रूट्स कैलकुलेट करेंगे कि आपको ये इक्वेशंस गिवन है, इस गिवन्स में जो ये रूट्स लेंगे अपन टू एंड थ्री, ये, ये इनिशियल आपकी ये है ना इंटरवल टू और थ्री लेके और फिर इसका अपन सॉल्यूशन करेंगे। और अपन सॉल्यूशन जो करेंगे correct up to three decimal places तक इसका रिजल्ट्स को अपन अलाउ करेंगे। तो अपन को एक तो ये इक्वेशंस को ध्यान देना है, एक किस मेथड को लेके प्रोग्राम बनाना है इसको ध्यान देना है, फिर अपन को ये इंटरवल क्या गिवन है इसको लेते हुए ध्यान देना है। तो अब ये प्रोग्राम अपन कैसे बनेगा, अब इस प्रोग्राम को बनाने के लिए अपन इस इक्वेशंस को एज ए फंक्शंस डिफाइन करेंगे।
तो पहले तो आपको है ना C लैंग्वेज का पूरा एक स्ट्रक्चर आना चाहिए, फिर स्ट्रक्चर को पूरा फॉलो करते हुए एक प्रोग्राम बनाओगे। अब प्रोग्राम बनाने के लिए कंप्यूटर के ना पहले आपको पूरे बेसिक्स फाइव कंप्यूटर के बेसिक फंक्शंस हैं, तो उनके बारे में थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। अब कंप्यूटर के फाइव बेसिक फंक्शंस क्या है, तो एक बार मैं थोड़ा सा ब्रीफ में बता दूं कि कंप्यूटर सबसे पहले तो क्या होता है कि इनपुट चलता है कंप्यूटर में, कि इनपुट में अपन डेटा पार्ट लेके चलते हैं। यहाँ पे डेटा पार्ट पूरा डिफाइन करेंगे यहाँ पे, क्योंकि डेटा आएगा उसके बाद आपका काम होगा। अब यहाँ पे डेटा क्या आएगा, ये इक्वेशंस डिफाइन करेंगे, तो इसमें ये दो इनिशियल जो रूट लेंगे अपन, तो एक्स जीरो और एक्स वन ये रूट्स लेके चलेंगे। फिर अपन है ना कैलकुलेट करेंगे, अपन एक एक्स टू लेके चलेंगे, वाई जीरो लेके चलेंगे, वाई वन लेके चलेंगे, वाई टू लेके चलेंगे। तो वाई वन और वाई टू अपन है ना कैसे इवाल्यूएट करेंगे, तो अपन ये जो इनिशियल वैल्यू लेके चलेंगे ये इसमें पुट करेंगे, टू रखेंगे तो टू क्यूब हो जाएगा, minus two into two, two into two हो जाएगा, हो जाएगा माइनस फाइव है, तो एक वाई वन की वैल्यू आ जाएगी, वाई जीरो की वैल्यू आ जाएगी। ऐसे वाई टू वाई वन की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, फिर कैलकुलेट करके फिर इनका देखेंगे नेगेटिव पॉजिटिव के हिसाब से इनको मल्टीप्लाई करेंगे, ये ग्रेटर देन जीरो आ जाता है, तो आपका रूट्स अनसूटेबल रहेगा, ये वाला, ये वाले इनिशियल जो रूट्स लेके चलते अपन। तो इनपुट में अपन डेटा पार्ट रखेंगे, एक आपका ना टॉलरेंस वैल्यू होगी, तो रूट्स का जो फंक्शंस के जो रूट्स होते हैं उसको ये डिफरेंस के लिए अपन इसको यूज करते हैं अपन। और अपना फिर है ना इनपुट होगा, इनपुट से स्टोरेज में डेटा जाएगा, तो स्टोरेज में जितने भी अपन ये वेरिएबल यूज करेंगे, जितने भी मैं वेरिएबल यूज करूँगा ये पूरे ना डिफाइन होना हो जाने चाहिए। ये वेरिएबल को यूज करने से पहले वो डिफाइन हो जाना चाहिए। तो इन वेरिएबल को अपन डिफाइन करेंगे तो फिर अपन को है ना इनका डेटा टाइप पे जाना पड़ेगा। तो आप है ना एक C लैंग्वेज में ये भी याद हो जाना चाहिए कि आपको डेटा टाइप, तो डेटा टाइप में अपन क्या यूज करेंगे, तो अपन है ना यहाँ पे मैथ्स के प्रैक्टिकल करेंगे तो एक इंटीजर करेंगे, और इंटीजर से अगर कोई लार्ज वैल्यू रखनी है तो अपन एक लॉन्ग इंटीजर करेंगे। अगर अपन को फ्रैक्शनल पार्ट में डेटा अलाउ करना है तो फ्लोट करेंगे, रियल वैल्यू के लिए फ्लोट आता है, और फ्लोट में भी अगर एक्यूरेसी को बढ़ानी है, पॉइंटों की संख्या बढ़ानी है तो डबल करेंगे। तो आप है ना एक बार याद रख लो कि इंटीजर और लॉन्ग इंटीजर, ये इंटीजर का मतलब आप समझते हो राउंड फिगर जिसमें फ्रैक्शनल पार्ट नहीं होता, और एक अपना रियल नंबर। तो अपन डेटा जो जितना भी यूज करेंगे मैं BSc maths third year में, तो अपन को क्या करेक्टर और स्ट्रिंग डेटा तो अपन यहाँ यूज करने वाले हैं नहीं, तो अपन है ना दो तरह का डेटा यहाँ यूज करेंगे मेनली, एक तो इंटीजर टाइप का डेटा और एक आपका रियल टाइप की वैल्यू होगी। तो आप इंटीजर जिसमें फ्रैक्शनल पार्ट नहीं होगा, पूर्णांक हिंदी में, और अपन रियल वैल्यू में जिसमें फ्रैक्शनल पार्ट होगा। फिर रियल वैल्यू में भी एक तो फ्रैक्शनल पार्ट होता है ना कि अपन सिक्स डेसिमल तक लेके चले, ये जैसे सिक्स डेसिमल तक लेके चले ये वाला, ठीक है ना। और एक लेके चले अपन फोर्टीन डेसिमल तक लेके चले कि एक्यूरेसी ज़्यादा आनी चाहिए, तो सिक्स में सिक्स डेसिमल तक <clears throat> जो लेके चलेंगे तो वो आपका रहेगा सिंगल प्रिसीजन यानी फ्लोट रहेगा। और अगर आप इसकी एक्यूरेसी बढ़ा दोगे, रेंज बढ़ा दोगे तो डबल हो जाएगा। और इंटीजर में अपन जो मैक्सिमम लिमिट अलाउ करते हैं वो अपन है ना बत्तीस सात सौ सड़सठ तक की लिमिट अलाउ करते हैं। और अपन को अगर लिमिट इससे ज़्यादा बड़ी बड़ी वैल्यू आ जाए तो बड़ी वैल्यू आते ही उसको लॉन्ग में कन्वर्ट कर देते हैं। तो क्या होता है कि इंटीजर अगर मेमोरी में दो बाइट ऑक्यूपाई करेगा तो ये लॉन्ग इंटीजर है ना मेमोरी में चार बाइट ले लेगा। तो अपन को इतना सा नॉलेज रखना प्रैक्टिकल करने से पहले कि डेटा टाइप है ना अपन क्या क्या यूज करेंगे बीएससी थर्ड ईयर में। तो डेटा टाइप में आपका ना इंटीजर आएगा, लॉन्ग इंटीजर आएगा, फ्लोट आएगा, डबल आएगा। ये चार कीवर्ड है, फिक्स है, ये कंपाइलर में फिक्स पहले से ही डिफाइन है। तो ये डेटा टाइप के अलावा ये और कोई अपन दूसरा यूज करेंगे नहीं। और अपन इनपुट स्टोरेज में ये पूरा वेरिएबल का डिक्लेरेशन करेंगे, तो वेरिएबल है ना इसमें जो कैलकुलेशन करेंगे तो ये पूरा अपन फ्लो डेटा लेके करेंगे। तो फ्लो डेटा लेके और फिर अपन ये पूरा डिफाइन कर देंगे, तो ये स्टोरेज क्रिएट हो जाएगा सेकंड। फिर थर्ड ऑप्शन आपका प्रोसेस होगा। अब प्रोसेस करेंगे तो अपन को अर्थमेटिक ऑपरेटर के थ्रू करेंगे, है ना। मल्टीप्लाई करना हो तो स्टार हो गया, है ना, स्लैश डिवाइड करना हो तो स्लैश हो गया, एडिशन करना हो तो प्लस हो गया, माइनस हो गया, रिमाइंडर निकालना हो तो ये हो गया। तो ये आपके अर्थमेटिक का पूरा काम ये ऑपरेटर करेंगे। सबको याद हो जाना चाहिए कि ये ऑपरेटर है, ये ऑपरेटर से पूरा काम होता है। फिर प्रोसेस के बाद में क्या होगा कि आपका है ना, हो सकता है कि कुछ इसमें जब अपन रिजल्ट्स को ऑब्टेन करें तो हो सकता है कि रिजल्ट्स के लिए कई रिपीटेशन की स्टेप्स आ जाए। तो रिजल्ट प्राप्त करने के लिए अपन कंडीशन आ सकती है, रिपीटेशन आ सकता है। तो रिपीटेशन अगर आ गया, टी ए टी आई ओ है ना, रिपीटेशन आ गया, तो फिर अपन यहाँ लूप यूज करेंगे। कंडीशन आ गई तो इफ़ स्टेटमेंट लगाऊंगा मैं। तो क्योंकि अपन को सॉल्यूशन प्राप्त करने के लिए कई बार कई सारे है ना राउंड चलाने पड़ जाते हैं कि दस राउंड में आपका रिजल्ट आएगा या पाँच राउंड में रिजल्ट आएगा। तो फिर इसको अपन है ना कंट्रोल बोल देते हैं। फोर्थ स्टेप हो जाती है कंट्रोल की। और फिर नेक्स्ट आपका जब पूरा काम हो जाता है तो फिर फिफ्थ नंबर की स्टेप्स हो जाती है आउटपुट की। आउटपुट की तो आपका कंप्यूटर में पांच बेसिक ऑपरेशन को लेके काम करता है, याद हो जाना चाहिए। एक तो इनपुट हो गया, एक स्टोरेज हो गया, एक प्रोसेस हो गया, एक कंट्रोल हो गया और एक आपका आउटपुट हो गया। तो अगर ये पूरा बेसिक माइंड में कंसेप्ट क्लियर है तो फिर प्रोग्रामिंग करने में दिक्कत नहीं आएगी। तो अपन को है ना ये इक्वेशंस को ध्यान देना है कि क्या इक्वेशंस गिवन है, है ना। बच्चों को ये, तुमको ये मतलब फोकस करना है कि अपन को क्या इक्वेशंस गिवन है और कौन सा मेथड अप्लाई करना है। तो मेथड का थोड़ा लॉजिक आना चाहिए मेन तो, और कोडिंग के लिए फिक्स रूल रेगुलेशन आनी चाहिए, तब जाके तुम है ना प्रोग्राम को रन कर पाओगे। अब रन करेंगे प्रोग्राम कैसे लिखे, अब Bisection Method का प्रोग्राम कैसे लिखे, तो आपके सामने प्रोग्राम का एक सैंपल पूरा कोड दिया हुआ है।
ठीक है ना। ये अब सबसे पहले प्रोग्राम लिखूंगा तो मैक्सिमम है ना ये आपका सही होने चाहिए कि ये अपन ने क्यों लिखा। जैसे ये लिखा एक तो, ठीक है ना, और एक ये लगाया अपन ने, एक ये लगा रहा है, तो आपका ये बिगिनिंग पे ही आ जाना चाहिए, स्लैश स्टार और स्टार स्लैश। अब बच्चे कई बार क्या करते हैं कि ऐसे लगा देते हैं, तो आपको ना ये स्लैश स्टार बैक स्लैश नहीं लगाना और यहाँ पे स्टार स्लैश ये लगाना पड़ेगा आपको, ठीक है ना। और फिर अपन ये, ये लाइन क्यों लिखी, तो ये प्रोग्राम का टाइटल लिख देंगे यहाँ पे, ये पूरा प्रोग्राम का टाइटल हो जाएगा ये, ठीक है ना, ये प्रोग्राम का टाइटल है। तो टाइटल क्यों लिखे, तो ये प्रोग्राम को अपने खुद के समझने के लिए लिखते हैं अपन। तो ये कमेंट सेक्शन कहलाता है, पहली लाइन सिंपल सी आप याद रख लो एक बार, ये स्लैश स्टार और क्लोजिंग पे स्टार स्लैश फिक्स है, इसमें चाहे गलत भी एंट्री हो जाए तो भी ये कंप्यूटर इसको इग्नोर करता है। तो ये है ना पूरा आपका कमेंट सेक्शन कहलाता है, ये एक बार याद रखना होगा आपको, कमेंट्स बोलते हैं इसको, नॉन एग्जीक्यूटिव पार्ट होता है ये। और फिर ये है ना, ये जो लिखते हैं अपन, ये आपका लाइब्रेरी फाइल से कनेक्टिविटी होती है, ये लिंकिंग सेक्शन कहलाता है प्रोग्राम का, लिंकिंग सेक्शन। क्योंकि अपन काम करेंगे, कम काम करने के लिए फंक्शंस अपन यूज करेंगे, फंक्शंस यूज करेंगे तो अपन को ये फाइलें ना शामिल करनी होगी, ये फाइलें शामिल करनी होगी, S T D I O dot H conio dot H. तो ये है ना कैसे अपन अलाउ करें, तो इस लाइब्रेरी हेडर फाइल को अलाउ करने के लिए एक बार याद रखना होगा कि ये है ना, ये जो वर्ड लिखा है हैश इंक्लूड, तो हैश इंक्लूड क्या है, ये प्री प्रोसेसर है, ये प्री प्रोसेसर है, प्री प्रोसेसर ये ना लाइब्रेरी फाइल से कनेक्टिविटी देने का काम करता है। और ये जो फाइल है ना S T D I O dot H, ये लाइब्रेरी हेडर फाइल है। एस टी डी का मतलब होता है स्टैंडर्ड, आई का मतलब होता है इनपुट, ओ का मतलब होता है आउटपुट, एच का मतलब होता है हेडर फाइल। ऐसे फिर ये दूसरी हेडर फाइल अपन ने यूज कर रखी है, con console input output header file. तो ये भी है ना, जितनी आप हेडर फाइल यूज करोगे तो सेपरेट है ना हैश इंक्लूड के थ्रू करोगे। अब अपनी ये तीन हेडर फाइल है ये पूरी, ये तीन हेडर फाइल को अपन ने यूज किया हुआ है यहाँ पे। ये मैथ्स डॉट एच है, ये हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर है, और ये हेडर फाइल का टाइटल है। तो ये तीनों लाइन है ना लिंक अपन लाइब्रेरी फाइल से जुड़ रहे हैं। तो एक बार ये फिक्स हर प्रोग्राम में डाल सकते हो आप, क्योंकि मैथमेटिकल फंक्शंस अपन यूज करेंगे तो मैथमेटिकल फंक्शंस यूज करेंगे तो फिर फंक्शंस है ना रन कैसे होंगे, ये भी अपने सामने समस्या है। तो फंक्शंस को एग्जीक्यूट करवाने के लिए अपन प्रोग्राम में लाइब्रेरी फाइल को शामिल करेंगे। तो शामिल कैसे करेंगे, हैश इंक्लूड के थ्रू।
तो हैश और इंक्लूड में गैप नहीं होना चाहिए, छोटे अक्षर में लिखोगे, कैपिटल अक्षर लिखना ही नहीं है कोड, मतलब याद रखने का पॉइंट है ये। तो कोड को अपन टोटल है ना स्मॉल लेटर में लिखेंगे। C लैंग्वेज का ये डिसएडवांटेज है कि C language case sensitive language है, अपर केस को लोअर केस को डिफरेंट डिफरेंट आइडेंटिफाई करती है। तो अगर अपन कैपिटल में लिख देंगे तो उसकी मीनिंग चेंज हो जाती है। तो आपको ध्यान देना है कि स्मॉल लेटर में लिखा जाए कोड। फिर अपन क्वेश्चन में अपन देखते हैं ना कि अपन को इक्वेशंस क्या दे रखी है। तो अपन को जो इक्वेशंस दे रखी थी, ये अपन को इक्वेशंस दे रखी है थ्री एक्स इस एक्स क्यूब है ना, इक्वेशन दे रखी है अपन को x cube minus two x minus five equal zero. तो ये इक्वेशंस अपन को गिवन है, ये इक्वेशंस गिवन है ये। अब इसका सॉल्यूशन करना अपन को बाइसेक्शन मेथड से। तो इस इक्वेशंस को अपन है ना डिफाइन करेंगे, एज ए फंक्शंस की फॉर्म में डिफाइन करेंगे, इसको फंक्शंस की फॉर्म में डिफाइन करूँगा ये। तो एफ एक्स करके ये इसका एक ये फंक्शंस बना दूंगा और ये इक्वल जीरो को मैं हटा दूंगा। तो मेरे को ना ये इक्वेशन से डिफाइन करनी है। अब तुम कहोगे एक्स पावर थ्री, तो एक्स की जो डिग्री है ना यहाँ पे थ्री है, तो इसको अपन कैसे दिखाएं? तो इसको दिखाने के लिए कोई भी लिखे ना अपन एक्स की पावर फाइव। अब ये अपन कंप्यूटर में कैसे लिखेंगे, तो सिंपल से अपन ऐसे लिख सकते हैं, पावर एक फंक्शंस हो गया अपने पास, तो पावर में है ना ब्रैकेट लगा दो, एक्स ये पूरा बेस होता है, फिर फाइव उसका एक्सपोनेंट हो जाता है। तो अपन है ना इस इक्वेशंस को यहाँ डिफाइन कर दी मैंने, यहाँ पे यहाँ पे डिफाइन कर दी। हर बच्चे को याद हो जाना चाहिए कि ये एफ एक्स एक फंक्शंस बना दिया ये, और ये इसकी वैल्यू हो जाएगी x cube minus two x minus five point zero. अब ये तुम कहोगे ये कहाँ से लेके आए हैं, ये क्वेश्चंस में अपन को दे रखा है। तो इसको अपन है ना क्यों डिफाइन करें, क्योंकि अपन को एफ एक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो एफ एक्स एक फंक्शंस बना के इसको ये पूरा इक्वेशंस को यहाँ डिफाइन कर दिया। और ये करेंगे कैसे, कंपाइलर कैसे अलाउ करेगा, तो कंपाइलर अलाउ कर, करने के लिए आपको ना ये याद रखना पड़ेगा कि अपन को हैश और डिफाइन, हैश डिफाइन छोटे अक्षर में लिखोगे, ये अपने पास ये भी प्री प्रोसेसर है, तो ये प्री प्रोसेसर हैश डिफाइन के थ्रू अपन ने यहाँ पे ये यूज कर ली इक्वेशंस को। तो अगर ये क्वेश्चंस चेंज हो जाए तो आपको करना कुछ नहीं है, कोड सिमिलर ऐसे के ऐसे रहेगा, इक्वेशंस चेंज करने का ये थ्योरी यहाँ पे आ जाएगी। तो ये पावर क्या करेगा, ये बेस है, ये एक्स की घात थ्री हो जाएगी। तो ये अपन को मेन है ना इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन एक, एकदम एक्यूरेट होना चाहिए आपका, ये इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया प्रोग्राम का। और यहाँ पे ना इक्वल नहीं आएगा, ध्यान देने का पॉइंट है, सेमी कोलन नहीं आएगा, और हैश और डिफाइन रेगुलर वर्ड आएगा, स्पेलिंग सही होनी चाहिए। ये फंक्शंस बना दिया एफ एक्स, और ये फंक्शंस की वो हो गई एक्सप्रेशन हो गया कि इस एक्सप्रेशन का रिजल्ट एक्स की जो भी वैल्यू मैं इसमें पुट करूँगा डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू आ जाएगी। एक्स की वैल्यू अगर इसमें थ्री रखूँ तो यहाँ एफ थ्री और यहाँ पे एक्स थ्री हो जाएगा, थ्री की power three minus two into three minus five, तो जो भी रिजल्ट आएगा इवेल्युएट कर देगा ये।
और इसको इवेल्युएट करके अपन किसी अदर वेरिएबल में रख सकते हैं। फिर अपन इसमें काम करेंगे तो काम करेंगे तो ये तो डेटा टाइप है, है ना, ये जो लिखा है ये डेटा टाइप है फ्लोट। फ्लोट का मतलब ये रियल टाइप का स्टोरेज बनेगा। तो अपन ने तीन वेरिएबल तो ये ले रखे हैं, X zero, X one, X two और Y zero, Y one, Y two, और एक एक टॉलरेंस वैल्यू होती है इसमें कि वेरिएशंस डिफरेंस डिफरेंसेस होगा ना फंक्शंस की दो वैल्यू में, तो दो रूट्स में डिफरेंसेस करेंगे अपन फंक्शंस में, तो फिर टॉलरेंस वैल्यू को लेके करेंगे मतलब। तो एक टॉलरेंस वैल्यू point zero zero one ये अपन डिफाइन करके चलेंगे। आप चाहो तो इस प्रोग्राम में टॉलरेंस वैल्यू को फिक्स भी कर सकते हो। तो अपन को है ना ई की जो टॉलरेंस वैल्यू देनी है point zero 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 one, point के बाद में तीन जीरो लगा के वन ये रीडिंग देनी है। अपन चाहे तो इसको फिक्स भी कर सकते हैं। तो ये क्या दो रूट्स के बीच का है ना डिफरेंस, डिफरेंस कर दो आप, तो इतना रख, इतना होना चाहिए मतलब, या इससे ग्रेटर होना चाहिए है ना, या लेस होना चाहिए मतलब इस वैल्यू से। एक रिजल्ट्स का वो है मतलब वेरीफाई करने के लिए ये है कि रूल है ये टॉलरेंस वैल्यू। तो अपन को अब करेंगे क्या है ना, अब अब देखो, अब अपन को है ना सबसे पहले तो ये एक दो इनिशियल स्टार्टिंग रूट्स देने अपन को, कि आप कोई भी दो इनिशियल स्टार्टिंग रूट दे दो। तो अपन को क्वेश्चंस में जो दे रखा है ना, क्वेश्चंस में टू एंड थ्री ये एक ये इंटरवल दे रखा है कि आपके रूट्स है ना ये हो सकते हैं इस इंटरवल के बीच में हो सकते हैं। तो अपन एक दो इनिशियल जो रूट्स देंगे टू और थ्री पास करेंगे अपन। अब दो रूट्स को इनिशियल देने के लिए ये अपन रीड करेंगे, तो ये तो क्या हो गया कि ये स्क्रीन पे प्रिंट ऑफ है एक फंक्शन है ये अपने आप में, तो कोटेशन में ये कोटेशन लगाया ना आपने, तो ये कोटेशन क्लोज हो जाना चाहिए। और ये ये क्या करेगा बैकस्लैश एन, ये न्यू लाइन के लिए है, ये ये न्यू लाइन है कि जैसे कहीं होता है ना कि लाइन चेंज करो, जैसे मेरा पेन यहाँ पे है, अब मैं कहूँ कैसे लाऊँ, तो मैं तो अपना माइंड से सोच लेता हूँ लाइन बदलनी है। कंप्यूटर कैसे करेगा, एंटर प्रेस करो, अब एंटर को आउटपुट पे कैसे समझाओगे, तो ये है ना प्रिंट ऑफ में न्यू लाइन का काम करता है ये। जब भी आउटपुट स्क्रीन में जाओगे तो लाइन चेंज कर देगा ये, कि पॉइंटर को नेक्स्ट लाइन में पुट कर देगा। फिर ये पहले लाइन लिखी हुई आएगी, फिर ये वैल्यू को एक्सेप्ट करेगा। अब तुम कहोगे कि वैल्यू कैसे लेंगे, तो वैल्यू को रीड करने के लिए स्कैनफ फंक्शंस हो गया, स्कैनफ, तो ये वैल्यू को पढ़ रहा है स्कैनफ के थ्रू, है ना, ये स्कैनफ के थ्रू ये वैल्यू पढ़ रहा है यहाँ पे, ये वैल्यू पढ़ पढ़ रहा है यहाँ से। अब ये ना ये दो बार परसेंट एफ क्यों लगाया, तो परसेंट एफ का मतलब होता है float data, float data percentage F के लिए आता है। अगर मैं इंटीजर लगाता तो परसेंट डी लगाता, है ना, अगर मैं लॉन्ग इंटीजर डेटा लेता तो एल डी लगाता, एक बार याद रखना होगा। अगर मैं डबल डेटा लेता फ्लोट में भी डबल तो एल एफ लगाता। तो आप ये चार कोड होते हैं, परसेंट डी इंटीजर डेटा के लिए आता है, परसेंट एफ फ्लोट डेटा के लिए आता है, परसेंट एल एफ डबल के लिए आता है, लॉन्ग फ्लोट या डबल कह दो। Percent L D long integer के लिए आता है। तो अभी तो अपन है ना परसेंट डी परसेंट एफ ज़्यादा यूज करेंगे। तो जब भी आपका ये फ्लोट डेटा आ जाए तो ये सब डेटा ना फ्लोट ही है, तो इनपुट आउटपुट में कोई भी वैल्यू अपन यूज करेंगे तो परसेंट एफ ही लगाना होगा। इसके नफ में अपन को दो वैल्यू पढ़नी थी तो दो बार एफ लगा के कोटेशन बंद करके दो वेरिएबल लगा दी। यहाँ वेरिएबल को जब रीड करते हैं तो एंड का चिन्ह लगता है, ये एड्रेस का लगता है मेमोरी का। और जब अपन पढ़ेंगे ना तो दो रेगुलर या कोई गैप नहीं दोगे, परसेंट एफ फिर रेगुलर है ना परसेंट एफ, यहाँ स्पेस नहीं होगा, ये कोटेशन बिगिन then close फिर कोमा। मैक्सिमम एरर आती है यहाँ पे टाइप करने में। तो आप इसका इसके नफ का और प्रिंट अप का प्रॉपर सिंटेक्स एक बार याद रख। फिर अपन क्या करेंगे, टॉलरेंस वैल्यू भी इनपुट में देनी होगी, क्योंकि डिफरेंस कितना ले, लेना होता है ना ये, ये रूट्स के बीच का, तो अपन की टॉलरेंस वैल्यू रखनी होती है, क्योंकि ये नहीं लेंगे तो फिर अपन को ना कंडीशंस चेक नहीं कर सकते अपन। तो अपन को टॉलरेंस वैल्यू इनपुट में लेंगे तो टॉलरेंस वैल्यू भी अपन ने ये फ्लोट में ही डिफाइन कर रखी है। तो ये फ्लोट में ना पढ़ेंगे तो इसके नफ हो गया, छोटे अक्षर में फंक्शन है पढ़ने के लिए। अब इसमें वैल्यू कीबोर्ड से लेंगे तो ये फ्लोट डेटा आएगा और ये ई के अंदर वैल्यू को अपन पास करेंगे। तो ये तो आपका डेटा हो गया इनपुट का। तो अब आपने यहाँ तक कितना सीखा कि अपन को तीन वैल्यू इनपुट में लेनी है। एक पहली वैल्यू तो एक्स जीरो में आएगी, दूसरी वैल्यू एक्स वन में आएगी और एक टॉलरेंस वैल्यू आएगी। अब ये आपको ना, ये मैंने एक लाइन में दो वेरिएबल पढ़ा है, ये तो एक सिंगल लाइन में है ना, इससे पढ़ेगा इससे, और ये ई की वैल्यू है ना इस इस स्टेट में इसके नफ से पढ़ेगा। और ई से पढ़ने से पहले ये मैसेज स्क्रीन पे आएगा और अपन दो वैल्यू को पढ़ने से पहले ये वाला मैसेज स्क्रीन पे देखेंगे। तो आपका ये है ना इनपुट का पोर्शन यहाँ तक हो गया। प्रोग्राम लिखेंगे तो प्रोग्राम लिखेंगे तो है ना ये मेन फंक्शंस कंपलसरी है। यहाँ वॉइड लगाओ, वॉइड अपने आप में कीवर्ड है और ये मेन एक फंक्शंस है। यहाँ पे कोई भी है ना सेमीकोलन लगा दोगे तो एरर आ जाएगी। तो अपन है ना स्टार्टिंग यहीं से होती है प्रोग्राम की। यहाँ पे ये है ना मेन फंक्शंस हो गया। ये मेन का बिगिन होता है, तो बिगिन को अपन है ना ऐसे दिखाते हैं, बिगिन और क्लोज। तो ये फिक्स फॉर्मेट है, एक बार तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। फिर आप नेक्स्ट देखो, अब अपन काम करेंगे क्योंकि अपने पास डेटा आ चुका। अब डेटा है ना किस किस में आया, तो अब आपको पूरा नॉलेज हो गया कि एक्स जीरो में एक वैल्यू आ चुकी है ना, एक्स वन में एक वैल्यू आ चुकी, एक्स जीरो में आ चुकी वैल्यू है ना, एक्स वन में आ चुकी है, ई की वैल्यू आ चुकी। अब एक्स एक्स जीरो की वैल्यू का मैं क्या करूँ, अब इस इसको है ना इक्वेशंस में भेजो, तो ये इक्वेशंस कहाँ डिफाइन है, फंक्शंस में जाएगा ये। तो ये सीधा ही इसका जो कनेक्शन ना एक्स जीरो की जो वैल्यू देंगे अपन, तो सीधे यहाँ पे पुट करेगा वो। एक्स जीरो की वैल्यू है ना यहाँ फंक्शंस में आ जाएगी यहाँ पे, एफ एक्स जो अपन ने लिखा ना x cube minus two x minus five, यह वैल्यू आएगी या कैलकुलेट कर लेगा F three F G F zero का जो भी मान होगा। फिर अपन यहाँ पे कैलकुलेट करके ये वाई जीरो में वैल्यू असाइन कर देगा। जैसे एक्स जीरो में अपन ने थ्री दिया, अब यहाँ पे एफ थ्री जो भी इवेल्युएट होगा वो वाई जीरो में आएगा, और फिर एक्स वन में मान लो अपन ने टू दिया तो टू वहाँ से कैलकुलेट करेगा और वाई वन में आएगा। फिर इसका सॉल्यूशन होगा या नहीं होगा, तो सॉल्यूशन होगा नहीं होगा तो अपना एक ये रूल है कि वाई जीरो और वाई वन को मल्टीप्लाई करें तो ये है ना ऑलवेज पॉजिटिव वैल्यू आनी चाहिए। अगर नहीं, ये पॉजिटिव वैल्यू अगर आ जाती है, यानी कि वाई जीरो को वाई वन को मल्टीप्लाई किया और अगर ये पॉजिटिव आ जाती है, पॉजिटिव मतलब ग्रेटर देन जीरो हो जाती है, तो इसका मतलब होता है कि इस केस में फिर आपका इनिशियल वैल्यू है ना अनसूटेबल है, ये मैसेज आ जाएगा और कंप्यूटर एल्स में नहीं जाएगा। तो एल्स में नहीं जाएगा तो ये क्लोज कर देगा यहीं पे। कब क्लोज करेगा, रीडिंग कब नहीं आएगी इसका रिजल्ट, कि जब अब आपका वाई जीरो और मल्टीप्लाई वाई वन ये किससे ग्रेटर हो जाए, जीरो से, यानी कि पॉजिटिव वैल्यू अगर आ जाती है तो पॉजिटिव वैल्यू कैसे आएगी, मान लो कि ये वाई जीरो और वाई वन दोनों ही नेगेटिव हो जाए तो यह हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव वैल्यू आएगी। अब ये नेगेटिव वैल्यू कब आएगी, एक वाई जीरो का मान नेगेटिव हो जाए और वाई वन का मान पॉजिटिव हो जाए, तो मल्टीप्लाई करूँगा प्लस माइनस को तो माइनस हो जाएगी, तो माइनस वैल्यू आ जाएगी तो ये लेस देन जीरो हो जाएगा, लेस देन जीरो हो जाएगा तो फिर इसका आंसर निकलना शुरू हो जाएगा। अब आंसर कैसे निकलेगा, तो ये है ना एक लूप चला दिया, ये ये कंडीशन अगर सही हो गई, अगर ये कंडीशन सही हो गई तो कंप्यूटर है ना इस स्टेटमेंट को लेके फिर यहाँ से चलेगा और सीधा यहाँ पे आ जाएगा गेट सी एच पे, या गेट सी एच पे आके है ना क्लोज कर देगा यहाँ पे। और अगर मान लो ये कंडीशन है ना लेस देन जीरो हो गया वाई जीरो वाई वन का मान, तो फिर ये क्या करेगा, सीधा है ना एल्स में आ जाएगा। इफ़ के दो पोर्शन है, इफ़ सही होने पर तो इधर जाएगा और ये गलत होने पर इस, इस पे आएगा, ये फॉल्स होगा तो एल्स में जाएगा और सही होगा तो इस ब्लॉक को ले लेगा यहाँ से यहाँ तक, और फिर एल्स में जाके फिर ये ना वाइल एक लूप है, ये कोई पूछे ना वाइल क्या है, तो ये लूप स्टेटमेंट है। लूप का क्या मतलब होता है, ये रिपीटेशन करेगा, रिपीटेशन करेगा, रिपीटेशन। अब रिपीटेशन कैसे करेगा, ये कंडीशन चेक करता है। तो वाइल ये लूप का नाम है और ये कंडीशन बना रखी है अपन ने ये। अब तुम कहोगे ये फेब्स का क्या मतलब हुआ, पहले इसको भी समझ लो। फेब्स, तो फेब्स का जो मतलब होगा, एफ का मतलब तो समझ गए ना फंक्शंस, हर कोई आइडिया लगा सकता है, जिसको भी नहीं आता है तो समझ सकता है फंक्शंस। ए बी एस का मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू, एब्सोल्यूट वैल्यू। खूब पढ़ा है मैथ्स में, निरपेक्ष मान। जैसे कई बार होता है ना कि x का मान मेरे पास मान लो कि सिक्स है और y का मान सेवन है। अब तुमसे मैं कहूँ कि x माइनस सेवन कितना होगा, तो x का मान सिक्स है, y का मान सेवन है, तो यहाँ पे x माइनस वाई है ना, तो x माइनस वाई कितना होगा, तो यहाँ पे सिक्स माइनस सेवन, तो ये नेगेटिव में आ गया। अब मैं कहूँ कि पॉजिटिव में आए, तो अपन मैथ्स में ऐसे नहीं लगा देते क्या, मैथ्स में अपन लगा देते ना ऐसे, मैथ्स में अपन ऐसे जैसे ऐसे खूब किया ना तुमने, x माइनस वाई और ऐसे दोनों तरफ ऐसे वर्टिकल लाइन डाल दी, तो इसका ये मतलब होता है ये ऑलवेज पॉजिटिव में कन्वर्ट करेगा। अगर ये डिफरेंस नेगेटिव में भी आता है तो पॉजिटिव में बना देगा। तो ये क्या करेगा, X one minus X zero, ये रीडिंग अपन ने कहाँ से दी, इनपुट से दी है एक्स वन एक्स जीरो की। तो ये रीडिंग जैसे ये एक्स वन का मान मान लो कि ए, अपना एक्स जीरो का मान थ्री है और एक्स वन का मान मान लो कि टू है, तो ये टू में से थ्री को माइनस करेगा तो नेगेटिव आएगा, तो नेगेटिव आएगा तो ये क्या करेगा, फेब्स ये पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देगा। तो फेब्स सर एक फंक्शंस का नाम हो गया, F A B S, functions absolute, ये है ना फंक्शंस का नाम हो गया। तो ये क्या करेगा, फंक्शन पॉजिटिव जो भी वैल्यू आई डिफरेंस एक्स वन का माइनस एक्स जीरो का, जो भी डिफरेंस आया उसको डिवाइड करेगा एक्स वन से, एक्स वन भी इनपुट से मिला हुआ है इसको, तो ये अपन दो रीडिंग एक्स वन और एक्स जीरो को इनपुट से लेके चल रहे हैं। तो ये कैलकुलेट करेगा, ये ग्रेटर देन अगर ई होता है, ई ई ई की वैल्यू अपन ने क्या देंगे, अपन ये देंगे अपन पॉइंट जीरो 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 वन, तो इससे ये ग्रेटर हो जाना चाहिए मान लीजिए। तो अगर ये ग्रेटर नहीं होता है तो फिर आइए रिपीटेशन करता रहेगा, तब तक ये ग्रेटर है तब तक है ना ये चलता रहेगा, और ये कंडीशन जैसे फेल होगी बाहर आ जाएगा। लूप का क्या मतलब होता है कि जब तक आप ना इस प्रोसेस में बने रहो जब तक ये कंडीशन सही है। तो ये है ना ये इवालुएट करेगा, इवालुएट करेगा, ये ग्रेटर देन अगर इससे ज़्यादा आता रहेगा तो ये इवालुएट है ना इस प्रोसेस को रिपीट करता रहेगा। अब वो एक्स टू कैलकुलेट करेगा, एक्स जीरो प्लस इनका एवरेज निकाल देगा, मतलब टू पॉइंट जीरो है ना। कब निकालेगा, जब ये कंडीशन सही होगी, मतलब कौन सी कि absolute value X one minus X zero को डिवाइड करेगा एक्स वन से, अगर ये ग्रेटर देन आता है तो फिर ये है ना एवरेज वैल्यू निकालेगा, एक्स टू में स्टोर करेगा और फिर वाई टू में ये है ना इवाल्यूएट करेगा एक्स टू में जो भी वैल्यू आई यहाँ पे, फिर ये फंक्शंस में जाएगा, तो फंक्शंस में जाके एफ एफ एक्स टू जो भी वैल्यू आ रही है फंक्शंस में पुट करेगा, इवाल्यूएट करेगा, यहाँ पे रिजल्ट आएगा वाई टू में, और फिर ये अगेन है ना देखेगा कि ग्रेटर देन जीरो है, तो अगर ये ग्रेटर देन जीरो है Y zero into Y two की जो मल्टीप्लिकेशन का जो भी रिजल्ट आएगा तो फिर ये एक्स टू का मान एक्स जीरो में असाइन करेगा, अदरवाइज एक्स वन में एक्स टू का असाइन करेगा।
कि ये डिपेंड करेगा, मतलब ये दो अल्टरनेट हो गए, अगर ये ग्रेटर हुआ तो एक्स टू को एक्स जीरो में डालेगा, और अगर ये ग्रेटर नहीं हुआ तो एक्स टू का मान को एक्स वन में डालेगा, और डाल के ना फिर वापस जाएगा ये, है ना, ये एक साइक्लिक प्रोसेस में चलता रहेगा। तुम कहोगे इससे बाहर कब आएगा, तो बाहर आने के लिए ये कंडीशन फेल हो जाएगी। जैसे ये कंडीशन फेल हो जाएगी तो ये अपने आप है ना बाहर आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। तो इस प्रोसेस में ना ये इवालुएट करता रहेगा और ये ई से, ई मीन्स टॉलरेंस वैल्यू से चेक करेगा कि एक्स वन और एक्स जीरो का जो डिफरेंस है, फिर एवरेज निकालेगा, ठीक है ना। अगर ग्रेटर हुआ तो एवरेज निकाल के एक्स टू बनाएगा, एक्स टू को फिर ये फंक्शन से इवालुएट करेगा, फिर ये वाई टू में वैल्यू लेके आएगा, फिर Y zero into Y two को फिर मल्टीप्लाई करेगा, फिर ये ग्रेटर देन से फिर जीरो से चेक करेगा। अगर ये कंडीशन यस होती है तो एक्स जीरो में एक्स टू से रिप्लेस कर देगा, अदरवाइज एक्स वन को एक्स टू से रिप्लेस कर देगा। अब ये तुमने ना ये लॉजिक पढ़ा होगा बाइसेक्शन मेथड में, ये पूरा है ना रूल रेगुलेशन पढ़े होंगे और सॉल्यूशन भी किया होगा मैनुअल। तो अपन को यहाँ कंप्यूटर में अपन ने उसको डिजाइन कर दिया। फिर ये जैसे ये वाइल लूप की कंडीशन फेल हो जाएगी तो ये आउटपुट है। अब ये क्या करेगा, लाइन चेंज करेगा, आउटपुट आएगा, फिर ये दो बार है ना एंटर की के इक्विवेलेंट हो गया। फिर ये कहेगा solution converge converge converges to root. फिर ये root of the given equations 8.3 का क्या मतलब हुआ कि ये एट ब्लॉक बनाएगा, इसे ऐसे एट ब्लॉक बनेंगे। अब तीन तो ये डेसिमल के होंगे, एक पॉइंट का हो गया, और आपके ये ना पाँच यहाँ पे हो गया चार डिजिट इंटीजर का हो गया। तो ये चार डिजिट इंटीजर का पोर्शन, फिर पॉइंट आएगा, तो थ्री डेसिमल पॉइंट तक लेगा, ये पॉइंट का पोर्शन है, ये ये टोटल विड्थ है। टोटल में से तीन डेसिमल के ये फ्रैक्शनल पार्ट के निकाल दो और एक डेड डॉट का निकाल दो, चार डिजिट आपके ये रहेगा इंटीजर पोर्शन का। तो ये एक फॉर्मेट बना के अपन रिजल्ट प्रिंट कर रहे हैं। एक्स टू को मैं प्रिंट करवा रहा हूँ यहाँ पे, और फिर ये गेट से ये स्क्रीन को पोस्ट करेगा और फिर ये फाइनल क्लोज हो जाएगा। ये लूप है ना यहाँ से चल रहा है, ये रिपीटेशन का जॉब है ना, ये ग्रीन कलर की जो शेडिंग दे रखी है मैंने, ये आपका ना रिपीटेशन करता है। और इफ़ और एल्स जो लगाते हैं ना अपन, तो सिंपल सा है कि इफ़ और एल्स कैसे काम करेगा। इफ़ आ जाएगा, यहाँ पे कंडीशन आ जाएगी, फिर ये सही हो गया तो ये इसको ले लेगा, और गलत हो गया तो ये एल्स इसको ले लेगा। तो दो ब्लॉक बन जाते हैं, एक तो सही का और एक गलत का, इफ़ और एल्स का। तो अब इस प्रोग्राम को आप, आप नोट डाउन करके फिर कंप्यूटर में इसको रन करवा सकते हो। फिर आगे देखो इसकी रीडिंग कैसे देंगे, तो रीडिंग देंगे तो ये रन की रीडिंग है ना, ये भी ज़रूरी है, कॉपी में लिखोगे तो कॉपी में लिखेंगे तो रन की रीडिंग तो ज़रूरी है अपन को। तो रन क्या है, अगर ये ऐसे लिखा हुआ आया प्रिंट अप से आएगा enter two initial starting roots, इसमें टू और थ्री देंगे और टॉलरेंस वैल्यू में point zero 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 three times और वन। तब जैसे मैं एंटर दूंगा तो ये इसका आउटपुट का रिजल्ट आ जाएगा, आपका ये आउटपुट आ जाएगा ये।
अगर ये आ रहा है तो आपने प्रोग्राम सही टाइप किया है, है ना, ये ओके है पूरा। तो फिर आप क्वेश्चंस को पहले प्रैक्टिकल कॉपी में लिखोगे, प्रैक्टिकल कॉपी कैसे बनाएं तो ये भी ट्यूटोरियल मैंने बना दिया, उसको भी आप पढ़ सकते हो। फर्स्ट प्रैक्टिकल आपका ये टाइटल लिखो, फिर उसका कोड लिखो, फिर उसका आउटपुट लिखो। कंप्यूटर में पूरा चेक करो। अब चेक करोगे तो C लैंग्वेज को खोलो, प्रोग्राम को टाइप करो, टाइप करके फिर उसको सेव करो, सेव करके रन कराओ। कोई भी एरर आती है तो उसका करेक्शन करो, फिर वापस री री एग्जीक्यूट करो। तो बार बार ये कमांड चलाएंगे तो आपको ये कमांड याद हो जाना चाहिए। तो सेव करने के लिए एफ टू कम एफ टू कमांड है, पुरानी फाइल को खोलना हो एफ थ्री कमांड है, और अल्ट एफ नाइन से कंपाइलेशन होता है, कंपाइलेशन में एरर को चेक करेगा पूरा, एरर फ्री होगा तो फिर ये कंट्रोल एफ नाइन का यूज करेगा। मतलब रन करने के लिए कंट्रोल एफ नाइन से डायरेक्ट अपन रन कर सकते हैं, डायरेक्ट आप रन करवा सकते हो। कीबोर्ड के शॉर्टकट कमांड है ये, ठीक है ना। ये डायरेक्ट कंपाइलेशन है, ये रन नहीं करेगा, चेक कर देगा प्रोग्राम को। अल्ट एक्स से सी का प्रोग्राम से बाहर आना हो तो प्रोग्राम बंद हो जाएगा और बाहर आ जाओगे। अल्ट एफ फाइव से अगर यूजर की स्क्रीन देखना चाहो कि आपकी स्क्रीन रुकी नहीं, रिजल्ट्स देखना चाह रहा हूँ मैं दोबारा, तो अल्ट एफ फाइव से वापस आउटपुट की स्क्रीन पे चले जाओगे। अल्ट एंटर से मान लो C लैंग्वेज का जो बॉक्स है, विंडोज है, अगर छोटी हो जाती है, रिस्टोर हो जाती है, तो ये फुल स्क्रीन कन्वर्ट कर देगा अल्ट एंटर से। तो ये C लैंग्वेज में मेन मेन कमांड है। और भी अगर याद करो तो कंट्रोल वाई एक लाइन को डिलीट करेगा। अगर आप एडिटिंग करना चाहो फास्ट तो कंट्रोल वाई से लाइन डिलीट होती है। तो ये आपको ये कमांड याद होनी चाहिए, डायरेक्ट एक कीबोर्ड के शॉर्टकट कमांड, ये कीबोर्ड के शॉर्टकट कमांड है, कीबोर्ड शॉर्टकट कमांड। इनको है ना एक बार याद रख लो, फिर प्रैक्टिस हो जाती है। C लैंग्वेज का जो प्रोग्राम लिखेंगे, C लैंग्वेज का कंपाइलर का नाम है, अभी अपन जो यूज करेंगे ना turbo C plus plus. C plus plus में सी भी चल जाती है और सी C लैंग्वेज को भी अपन रन कर, कर, कर मतलब रन करवा सकते हैं। फिर आगे देखो, फिर ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है कि कंपाइलर क्या होता है, है ना, वाइवा में पूछते हैं। तो कंपाइलर एक प्रोग्राम का नाम है, कि एक प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर है। तो ये अपन जो लैंग्वेज में, हाई लेवल लैंग्वेज में जो कोड लिखते हैं ना कि C लैंग्वेज में, तो ये सोर्स कोड कहलाता है। तो ये सोर्स कोड को लेके एंटायर प्रोग्राम को एक साथ में लेगा और मशीन लैंग्वेज में बदलेगा। मशीन लैंग्वेज बाइनरी लैंग्वेज होती है, ये बाइनरी लैंग्वेज होती है, जीरो वन पे चलता है कंप्यूटर, है ना। और ये प्रोग्राम क्या होता है, program is the set of instructions, आदेशों का समूह है। सी टोकन्स क्या होते हैं कि प्रोग्राम जब बनाएंगे ना तो टोकन्स के थ्रू ही बनेगा, तो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है। छह प्रकार के टोकन्स होते हैं, छह प्रकार के हैं, जिसमें वेरिएबल भी टोकन का पार्ट है, कांस्टेंट भी टोकन का पार्ट है, कीवर्ड भी टोकन का पार्ट है, ऑपरेटर भी टोकन का पार्ट है। वेरिएबल्स क्या होंगे, डेटा के पूरे नाम है, जिसको अपन बोलते हैं ना चर, और इसको बोलते हैं अचर।
मैथ्स में, है ना। इसको वेरिएशन डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू को रख सकता है। जैसे एक्स वाई जेड अपन मान के चलते हैं ना मैथ्स में, वो वेरिएबल ही है। एक्स की वैल्यू थ्री फोर फाइव कुछ भी ले सकता हूँ मैं। वेरिएबल्स की वैल्यू चेंज हो सकती है। तो कंप्यूटर में वेरिएबल्स डेटा नेम्स हो गए, डेटा वैल्यू को स्टोर करेगा, डेटा वैल्यू को होल्ड करने वाला, वैल्यू को स्टोर करने वाला value container of the value का तो सिंपल सा। कांस्टेंट एंड फिक्स वैल्यू को रेफर करेगा, चेंज नहीं होगी। जैसे पाई का मान है, अब पाई का मान फिक्स होता है। वेरिएबल अपन ऐसे बना देते हैं कि इंटीजर ए बी सी, तो ये वेरिएबल हो गया, है ना। डेटा टाइप के थ्रू वेरिएबल का डिक्लेरेशन करते हैं। और कांस्टेंट बनाने के लिए अपन है ना C लैंग्वेज में हैश डिफाइन यूज करेंगे अपन C लैंग्वेज में। कीवर्ड फिक्स वर्ड होते हैं, थर्टी टू वर्ड है, छोटे अक्षर में लिखेंगे, कमांड की तरह काम करेंगे। ऑपरेटर से पूरा काम होगा, सिंबल्स है, और अर्थमेटिक और लॉजिकल कैलकुलेशन ऑपरेटर के थ्रू होगी। तो जितना भी अपन ऑपरेट ऑपरेशन करेंगे ऑपरेटर के थ्रू करेंगे। तो ये टर्म्स आपको आ जानी चाहिए। फिर नेक्स्ट देखो, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के बीच में पूरा शेयर कर सकते हो। बेल आइकन पे क्लिक करो जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आज की क्लास को अपन यहीं पे एंड करेंगे। Thank you.